नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यूपी ट्रिपल एससी पीटी की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री वाला हमारा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका कि पूरा नाम है UP triple S C PET by study for civil services, यानी कि at the rate UP triple S C PET by study for civil services, बिना किसी स्पेस के, ना कोई अंडरस्कोर है। लगातार उसमें यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी से जो सिलेबस है जितनी भी, उसको pics के फॉर्म में दे रहे हैं, बिल्कुल शॉर्ट pics है। उतना अगर आप जो है कर लेंगे, काफी कुछ जो जितना भी पीटी में जीएस जी के current affairs है, सारी जो है आप लोगों आपकी तैयारी हो जाएगी। उसी में टेस्ट सीरीज का भी लिंक मिलेगा, क्विज भी उसी में चालू कर दी है, लगातार उसको follow करके रखिए, लगातार आपके लिए लगे हुए हैं, आप देख रहे होंगे। उस ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जो हमारा डिस्क्रिप्शन में है उसी से ज्वाइन करिएगा। वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है उसी से ज्वाइन करिएगा, या फिर ये वाला ग्रुप है, देख लीजिए ध्यान से। telegram में ये लिख के सर्च करना है UP triple S C PET by study for civil services, बिना किसी स्पेस के। ये वाला ग्रुप है, अपना ध्यान रखिएगा। ये वाला दूसरा कोई चैनल है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं आप चाहें तो। ये वाला हमारा मेन चैनल। इंस्टाग्राम में ये हमारा पेज follow कर लीजिएगा, study for civil dot services. इसमें स्टोरी हाईलाइट, जो हाईलाइट और प्लस पोस्ट जरूर देखते रहिए। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना जरूर कमेंट करके बताइए कितने आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं।
चलिए आज स्लॉट टू की क्विज को देख लेते हैं। इससे पहले हमने स्लॉट वन की क्विज को देखा है। तो स्लॉट टू की क्विज में थोड़े कम क्वेश्चन होते हैं, लेकिन ये बाइलिंगुअल होते हैं और पहले वाला जो स्लॉट होता है उसमें ज़्यादा क्वेश्चन पे आपको प्रैक्टिस करवाई जाती है। तो videos यहाँ लगातार आपको उपलब्ध कराए जा रहे हैं, आप चाहें तो क्विज को अटेम्प्ट भी कर सकते हैं, इस telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप देख रहे हैं, यहाँ कहा गया कि which blood group is universal acceptor, कौन सा इसमें से सार्वभौमिक स्वीकार्य करता या सर्वग्राही है, आप ऐसा कह सकते हैं। तो सबसे लेने वाला ब्लड ग्रुप कौन सा है? ए बी है, लेकिन ए बी में भी यहाँ वेराइटी है, वो ए बी प्लस होता है असल में, जो कि सबसे ले सकता है लेकिन देगा किसको? सिर्फ अपने वाले को। ओ वाले के साथ ये उल्टा होता है, जो ब्लड ग्रुप ओ है वो असल में देता सबको है लेकिन लेगा सिर्फ ओ वाले से। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, what is the name of hormone produce by thymus gland. Thymus gland जो होती है उसके द्वारा जो प्रोड्यूस किया जाने वाला हार्मोन है वो किस नाम से जाना जाता है? तो उसको कहा जाता है थाइमोसिन, थायरोक्सिन नहीं, थाइमोसिन, ठीक है, डी वाला इसमें सही। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देख लेते हैं। और प्रश्न संख्या तीन में आपसे पूछा जा रहा है कि C A D stand for, मतलब सी ए डी का पूरा नाम आप बताइए, इसमें फुल फॉर्म बताना है आपको। तो इसका जो एक्चुअल फुल फॉर्म है वो ये है, computer aided design, C A D, ठीक है, मतलब यहाँ डी होगा, कंप्यूटर एडेड डिजाइन, ये इसका पूरा नाम। अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या चार, which of the following gas contribute the maximum to phenomena of global warming, मतलब भूमंडलीय तापन जो होता है उसमें सबसे ज्यादा योगदान देने वाली गैस कौन सी है? तो इसमें जितनी गैसें दी हैं उसमें सबसे ज्यादा योगदान कौन देता है? सी ओ टू देती है, ये सर्वाधिक योगदान देती है, इसके अंदर ताप धारण की क्षमता सबसे ज्यादा होती है। अगले प्रश्न को देखते हैं पांचवा, which of the following is a book written by Shashi Tharoor.
शशि थरूर जी ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है, तो इनके द्वारा लिखी गई इसमें से किताब कौन सी है? तो यहाँ आप सी वाले ऑप्शन को देख रहे हैं, सी वाला ही इनका है, एन इरा ऑफ डार्कनेस। ठीक है, यहाँ आप जो देख रहे हैं किताब एन इरा ऑफ डार्कनेस, ये इनके द्वारा लिखी गई। प्रश्न संख्या छह में पूछा गया कि fundamental duties are mention in which of the following part of Indian constitution. तो कौन से पार्ट में ये जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, यानी यहाँ पर मूल कर्तव्यों की बात हो रही है, उन्हें ऐड किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा भाग चार क या भाग चार ए। इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो परफेक्ट। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर इसे संविधान में संशोधन करके बाद में ऐड किया गया। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, सातवां, What is the minimum age of becoming a governor of state in India? Bharat में राज्य का राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए होती है? कम से कम पैंतीस साल, पैंतीस साल से कम नहीं होना चाहिए। इसके बाद देखिए आ गई इसमें आठवें नंबर का question, which colour is form when red and green are mix, मतलब लाल और हरे को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? पीला बन जाएगा। ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं इसमें से जो रंग है ना वो पीला बन जाएगा, लेकिन बशर्ते कि रंग जो है वो एकदम प्योर होने चाहिए, ये भी बात है। प्राथमिक रंगों के मेल का संयोजन आपको पता होना चाहिए। What is an endothermic reaction, इसमें से ऊष्माशोषी प्रक्रिया कौन सी है? ऊष्मा छेपी, ऊष्माशोषी, ये सब आपने रिएक्शन पढ़े होंगे। तो इसमें आप देख लीजिए दिया है कि वह प्रक्रिया जिसमें कि ऊष्मा विमोचित होती है यानी रिलीज होती है, या reaction in which heat is absorb जिसमें कि अवशोषित कर ली जाती है, या जिसमें ना तो वो एब्जॉर्ब होती है ना ही रिलीज होती है, या इसमें दिया है कि होती भी है और नहीं भी होती है, इस तरह से। तो इसका जो बी वाला है वो सही है। यहाँ पर ये क्या प्रोसेस क्या होता है कि reaction in which heat is absorb, मतलब ऊष्मा को अवशोषित कर लिया जाता है। इसका नाम पढ़ेंगे तो खुद ही मालूम हो जाएगा, ऊष्मा शोषी मतलब ये शोषी है अर्थात अवशोषण कर रही है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या दस, गदर पार्टी के फाउंडर कौन थे? सोहन सिंह भाकना और लाला हरदयाल दोनों के सौजन्य से इसकी स्थापना होती है और गदर नाम का एक समाचार पत्र भी निकाला जाता है। प्रश्न संख्या ग्यारह को देखते हैं, Kyoto protocols an international treaty of treaty to reduce green house gas emission, मतलब जो हरित गृह प्रभाव को बढ़ाने वाली गैसें हैं उनके इमिशन को प्रतिबंधित करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल ये जो है इसकी first meeting was held in which country, कहाँ पर ये पहली बार हुई थी? अब यहाँ देशों के नाम देखिएगा तो जापान में ये पहली बार हुई थी। क्योटो शहर के नाम से आप गेस कर सकते हैं, इसीलिए इसको क्योटो प्रोटोकॉल कहा जाता है। अगले प्रश्न को देखिए, यहाँ कहा जा रहा है कि Wimbledon is a place associate, माफ कीजिएगा एसोसिएटेड, यहाँ चूंकि ईडी जो है वो बाद में आ गया है, कोई बात नहीं, associated with which of the following sport, मतलब विंबलडन स्थान जो है वो इसमें से किस खेल से संबंधित है। तो ये जो नाम है इसे आप किससे जोड़ते हैं? टेनिस से जोड़ते हैं, लॉन टेनिस से इसका कनेक्शन। अगले प्रश्न को देखते हैं, which country has ban Facebook, मतलब किसने फेसबुक पर प्रतिबंध लगा दिया है? अच्छा काम किया है। अब ये कंट्री कौन, कौन सी है इसमें आप देखकर बताइए। तो ये चीन है। देखिए सोशल मीडिया पर पाबंदी लगाना ये बहुत अच्छी बात तो नहीं है, लेकिन जितना दुरुपयोग आजकल हो रहा है उसमें कुछ जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनका बैन हो जाना ही अच्छा है, सभी का नहीं, कुछ उसमें से काफी अच्छे भी हैं जो कि अवेयर करते हैं लोगों को। लेकिन अब यहाँ देखिए चाइना ने जो है पाबंदी लगा दी है, तो चीन इस मामले में काफी मनमानियां करता है, वो उसमें राजतंत्रीय जो प्रशासन है वो चलता रहता है, पब्लिक की कमी सुनी जाती।
अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या चौदहवें को इसमें कहा जा रहा है कि भारत में तीसरी पंचवर्षीय योजना जो थी उसका मेन मोटिव क्या था। हर पंचवर्षीय योजना का कोई ना कोई थीम था, तो इसमें जो उसका मेन मोटिव था वो था कृषि। कृषि को फिर से एक बार यहाँ पे प्रायोरिटी दी गई, कभी उद्योग को दिया गया, कभी कृषि को दिया गया, इस प्रकार से। इसके बाद देखिए यहाँ कहा गया कि अकबरनामा किसने लिखा है, अबुल फजल ने लिखा है, ठीक है, अब इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। Which Sikh Guru initiated the Khalsa, Khalsa की शुरुआत किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने की थी। यहाँ आप देख रहे हैं दल खालसा। प्रश्न संख्या सत्रह, a difference between two longitude at equator is nearby equivalent to, अब यहाँ पर अब वो जो डिस्टेंस है वो आपको बतानी है कि कितने किलोमीटर होगी, मतलब भूमध्य रेखा पर दो देशांतरों के बीच की दूरी लगभग कितने किलोमीटर होती है, लगभग, एग्जैक्ट नहीं, तो ये 111 होती है, मतलब अप्रोक्सीमेटली वन, वन हंड्रेड इलेवन होती है, यहाँ आप देख सकते हैं। प्रश्न संख्या 18 में कहा गया कि which of the following wind are hot dust laden and blow from Sahara desert towards Mediterranean region. ये कौन सी हवा होती है जो कि गर्म धूल से भरी हुई होती है और सहारा मरुस्थल से ये भूमध्य सागरीय क्षेत्र की ओर बहती है, मतलब यूरोप की ओर प्रवाहित होती है। तो सहारा डेजर्ट से ये रेत उठाती है और उसके बाद जो यूरोपीय देश है, मतलब मेडिटेरियन तक के रास्ते में आने वाले, उन पर उड़ेल देती है। ये सिरेको है, ठीक है, ये गर्म और शुष्क हवा होती है, बालू भरी आंधी आप कह सकते हैं। उन्नीसवें को देखिए, आधि व्याधि, ये देख रहे हैं आप, आधि व्याधि शब्द युग्म है, तो आधि का इसमें क्या मतलब है? व्याधि मतलब तो बीमारी होता है, लेकिन आधि मतलब क्या होता है? अवसाद होता है वैसे, लेकिन अवसाद शब्द यहाँ नहीं दिया है, उसकी जगह क्या दिया है? मानसिक कष्ट। अवसाद में आप रहते हैं तो क्या होता है? मन को कष्ट होता है, तकलीफ होती है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, बीसवां, गूलर का फूल होना। गूलर का फूल एक्चुअली फल के अंदर ही होता है, तो इसीलिए वो बाहर नहीं दिखाई देता। गूलर का फूल अगर आप खोजेंगे तो आपको नहीं मिलेगा, उसमें प्राकृतिक ढांचा ऐसा है कि फल के अंदर ही फूल गायब हो जाता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, दुर्लभ वस्तु, मतलब वो आसानी से नहीं मिलेगा। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, find out which part of sentence has an error. If sentence is free from error then choose your answer as option D. मतलब इसमें आपको ये देखना है कि जो सेंटेंस दिया है उसमें क्या गलतियां हैं, मतलब किस पार्ट में सेंटेंस की गलती है। असल में इसमें किया क्या है ना, जो ऑप्शन दिया है उसमें पार्ट वाइज सेंटेंस को डिवाइड कर दिया है। जैसे देखिए, are not your father and your elder brother out of town, ये पूरा सेंटेंस है आपका, मतलब एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है लेकिन उसको तीन पार्ट में ब्रेक कर दिया है, किस पार्ट में गड़बड़ है। अगर नहीं है कहीं गड़बड़ तो आप डी वाले को चुनेंगे। फिलहाल इसमें देख कर बताइए, तो इसमें डी वाले को ही चुन लेते हैं। देखिए कुछ भी गड़बड़ नहीं है, ये जितना है ना सभी सही है। Are not your father and your elder brother out of town, ठीक तो है। चलिए इसका डी वाला है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, out of the four alternative choose the word opposite in meaning of, uh, meaning to the given word. और यहाँ जो गिवन वर्ड है वो क्या है? ये जो शब्द है ना ये है ओस्टेंटेशन।
शब्द को आप देख रहे हैं ओस्टेंटेशन। तो आप बताइए कि इसके लिए अल्टरनेटिव यहाँ पे क्या होगा। कुछ जो शब्द है वो दिए हुए हैं, फिलहाल इसका मॉडेस्ट हो जाएगा, ठीक है, मॉडेस्ट जो इसका करेक्ट आंसर है उसे हम चुनते हैं। Next question number 23, recently Hindi version of Odisha Itihas is release by PM Modi, who is author of Odisha Itihas? Odisha Itihas को किसने लिखा है? तो इसको लिखने वाले हैं हरे कृष्ण महताब। यहाँ रोमिला थापर को मत चुनिएगा, डी वाला सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, और इसमें कहा गया कि पीएम कुसुम स्कीम जो है इसमें किसके अंतर्गत काम किया जाता है, मतलब ये किससे संबंधित है। तो इसका यहाँ संबंध जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ, यहाँ देखिए जो बी वाला ऑप्शन है, ministry of new and renewable energy, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय से ये संबंधित है। नवीकरणीय ऊर्जा से ये योजना संबंधित है वैसे भी। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 25 में कहा गया कि इंडिया अलॉन्ग विथ, अब यहाँ पे एक ब्लैंक स्पेस है, conduct the joint military exercise Khanjar, मतलब एक संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत ने किया है जिसका नाम था खंजर। तो यहाँ पर किस देश के साथ और कहाँ पर इस सैन्य अभ्यास को किया गया है? संयुक्त सैन्य अभ्यास है तो उसमें भारत के साथ कोई भागीदार रहा होगा और स्थान भी आपको बताना है। तो इसका पहला वाला ही सही है, किर्गिस्तान और बिश्केक। बिश्केक नाम की जगह पे यह किया गया और किर्गिस्तान इसमें शामिल हुआ, भारत के साथ उसने योगदान दिया। अभ्यास का नाम क्या था? खंजर। यहाँ तक हमने देखा और 25 क्वेश्चन की ये जो क्विज है ये यहीं समाप्त होती है। ऐसे बहुत सारे videos आपको एग्जाम से पहले तक मिलते रहेंगे। लगे रहिए हमारे साथ और तब तक के लिए नमस्कार।